नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए पी जे लाल जी की लिखी हुई कहानी कर्मशील। हॉन्गकॉन्ग निवासी P J Lal ji retired English daily पत्रकार हैं। पचास वर्ष पूर्व जब वो हैदराबाद में डेक्कन क्रॉनिकल के लिए रिपोर्टिंग का काम किया करते थे, तब उन्होंने मनोहर कहानियाँ व सत्य कथा जैसी पत्रिकाओं के लिए सत्य अपराध कथाएँ लिखी थीं। प्रस्तुत है उनकी लिखी हुई कहानी कर्मशील। जैसे ही पोस्टमैन दवाखाने में एक लिफाफा देकर चला गया तो मैंने देखा उस पर सिर्फ मेरे पिताजी का नाम था और एड्रेस की जगह पर सिर्फ हैदराबाद डेक्कन शहर का नाम लिखा हुआ था। क्या ऐसा होता है कि बिना एड्रेस के पोस्टमैन लेटर पहुंचा देता है? कहते हुए कुछ सवालिया नज़रों से उस लेटर को मैंने अपने छोटे भाई की तरफ बढ़ा दिया। हमें तो बताया गया है कि मकान नंबर और पूरा एड्रेस होना चाहिए, मेरे भाई ने कहा था। मेरी आयु ग्यारह वर्ष की थी, मेरा भाई मुझसे डेढ़ साल छोटा था। पास ही बैठे एक सज्जन ने हम दोनों की बातें सुन ली थी। बेटे, तुम नहीं जानते कि डॉक्टर साहब मशहूर हस्ती हैं, उसने कहा था। हम दोनों की समझ में नहीं आया कि मशहूर होना क्या होता है। तीन वर्षों बाद ये गुत्थी सुलझी जब हम मुंबई से हैदराबाद ट्रेन के रास्ते आ रहे थे। ट्रेन पटरियों के दोनों तरफ लगे हुए बोर्ड्स पर और कुछ दीवारों पर बड़े बड़े अक्षरों में दादा की डिस्पेंसरी का नाम और पता गेरुआ रंग से पुता हुआ था। शायद इसी पब्लिसिटी की वजह से उन्हें काफ़ी लोग जानते थे। बचपन की इस घटना की याद चालीस साल बाद अनायास ही आ गई थी। हवाई जहाज़ मुंबई की ओर जा रहा था। मैंने विमान के नीचे पड़े हुए स्ट्रेचर पर लेटे हुए दादा की ओर देखा। दादा को लकवा मार गया था। असहाय फर्श पर पड़े हुए थे। उनकी आंखों की पुतलियां तेजी से दोनों ओर घूम रही थीं। कुछ कहना चाहते थे, लेकिन मुझे हूँ हूँ शब्दों के सिवा कुछ भी सुनाई नहीं पड़ता था। मेरी माँ का पिछले महीने स्वर्गवास हो गया था। उसके बाद शायद वो अपने आप को असहज महसूस करने लगे थे। बहत्तर वर्ष की आयु हो चुकी थी। मैं और मेरा भाई वर्षों पहले हांगकांग में जा बसे थे। मुंबई में माँ की मृत्यु के बाद उन्होंने कहा था, हैदराबाद जाकर मेरे साथ हांगकांग जाने के लिए तैयार रहेंगे। एक महीने के अंदर घर बेचकर मुंबई वापस आ जाऊंगा, ये कहकर हैदराबाद चले गए थे। हैदराबाद आने के बाद उन्होंने अपनी बहन को घर बुलवा लिया ताकि वो पूरे घर का सामान ले जाए। मकान का खरीदार भी ढूंढ लिया था। मेरी बुआ ने अचानक एक दिन फ़ोन पर पिताजी के पैरालिटिक स्ट्रोक वाली बात बताई थी। अब इलाज के लिए मैं उन्हें मुंबई ले जा रहा था। मुंबई में भी मेरा एक घर था। डॉक्टरों ने उनके पूर्ण स्वस्थ होने की कोई आशा नहीं बंधाई थी।
आखिरकार उनका हैदराबाद से 40 साल का रिश्ता टूट गया। तीन माह बाद मुंबई के एक हॉस्पिटल में उनका देहांत हो गया। दादा का हैदराबाद से बहुत गहरा जुड़ाव था। इस शहर ने उन्हें उनकी उम्मीदों से बढ़कर काफ़ी शोहरत दी थी। साथ ही साथ परिवार चलाने के लिए उन्हें ज़रूरत जितनी कमाई भी इस शहर में हो जाती थी। कभी अपने अतीत के बारे में कुछ नहीं कहते थे। भविष्य की भी कोई खास पैसा कमाने की योजना नहीं थी। उनके लिए जैसे सब कुछ आज ही था। दवाखाने में कम और बाहर दूसरी सामाजिक गतिविधियों में ज़्यादा समय देते थे। अखबारों में अपने बारे में छपी न्यूज़ पढ़कर वो हमेशा खुश दिखलाई पड़ते थे। पाकिस्तान बनने के बाद 1948 में हैदराबाद सिंध से वो ट्रेन रास्ते अजमेर पहुँचे थे। वहाँ पर पाँच साल रहे। वहीं पर मेरा और छोटे भाई का जन्म हुआ था। मेरी माँ की बड़ी बहन सिकंदराबाद में रहती थी। मेरी मौसी की सलाह पर 40 साल पहले मेरे पिताजी परिवार समेत हैदराबाद में उन्नीस सौ तिरपन में आ बसे थे। दादा को तब लगा था कि वे सही जगह पर आ गए थे। नवाबों के इस शहर में उन्हें लगा था उनका गुप्त रोगों का इलाज करने का काम चल पड़ेगा। अजमेर छोटा शहर था, उसके बनिस्बत हैदराबाद बहुत बड़ा शहर था। जब वे 11 वर्ष के थे, उनके पिताजी का इंतकाल हो गया था। उनके मामा ने उन्हें स्कूल छुड़वा कर किसी वैद्य के पास काम पर लगा दिया था। यहीं पर उन्होंने बहुत कुछ सीखा। एक कंपाउंडर की हैसियत से मरीजों के लिए नुस्खा बनाना, साथ ही साथ फार्मूला पर आधारित मंजन, सर दर्द का पेन बाम, पेट दर्द के लिए गोली आदि दवाएँ बनाकर टांगे पर बैठकर गली कूचे में घूम घूम कर लाउड हेलर के जरिए पब्लिसिटी करना व दवाई बेचना भी उनके काम का हिस्सा था। रात्रि में उन्होंने आयुर्वेदिक की पढ़ाई भी जारी रखी। 19 वर्ष की उम्र में जैसे उन्हें रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिस करने का सर्टिफिकेट मिला, उन्होंने 1940 में अपनी खुद की एक क्लिनिक खोल ली। मुझे याद है, जब भी मेरे पिताजी टांगे पर बैठते थे, सिंध में घोड़ों पर बिताए हुए वक्त को याद करते थे। पीर जो गोठ में सूफी गुरु पीर पगारों के हुर अनुयायी रहते थे। ब्रिटिश सरकार ने धार्मिक पंथ गुरु पीर पधारों के अनुयायियों को क्रिमिनल टाइप घोषित कर रखा था। पीर पधारों ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आज़ादी की मुहिम का नाम हुर रखा था। अरबी भाषा में हुर का मतलब आज़ादी है। मरीजों को देखने के लिए हुर लोग मेरे पिताजी को घोड़े पर बैठाकर गांव में ले जाया करते थे। दूसरे चिकित्सक उस मार्शल लॉ लगे हुए गांव में जाना पसंद नहीं करते थे। काम के शुरुआती दौर में हुर संप्रदाय ने उन्हें काफ़ी सम्मान और हौसला दिया था। इस बात को कभी भूले नहीं थे। 1942 क्विट इंडिया मूवमेंट पे वे कांग्रेस के सदस्य बन गए थे। सिंधी अखबारों के लिए लेख लिखना, अपने काम की किस तरह पब्लिसिटी की जाए, उसका ज्ञान उन्हें पहले से ही था।
हैदराबाद डेक्कन में उन्होंने एक नवनिर्मित बिल्डिंग ढूंढ निकाली, जहाँ पर निचली मंजिल पर काफ़ी दुकानें थीं। ऊपर तीन मंजिलों पर चाल की तरह बने हुए रिहायशी कई कमरे थे। यहीं पर उन्होंने एक दुकान दवाखाने के लिए और दो कमरों का एक घर किराए पर ले लिया। मैं चार साल का था, मेरा छोटा भाई ढाई साल का था। पास ही हिंदी माध्यम के एक स्कूल में हम दोनों का दाखिला हो गया। प्राइमरी स्कूल की शिक्षा के बाद हम दोनों का एक अन्य अंग्रेजी माध्यम के एक स्कूल में दाखिला करवा दिया गया। हम पैदल ही दोनों स्कूल आते जाते थे। इस बिल्डिंग में पहली मंजिल पर छः परिवार रहते थे, दूसरी मंजिल पर चार परिवार रहते थे। कुल मिलाकर स्कूलों में शिक्षा प्राप्त करने वाले आठ लड़के व चार लड़कियाँ इस चौलनुमा बिल्डिंग में रहते थे। सत्तर साल बाद जब मैं हैदराबाद आया, उस बिल्डिंग को देखने का मन हुआ। गया तो मालूम पड़ा अब वहाँ कोई नहीं रहता है। इस इमारत की ऊपरी तीनों मंजिलें एक खंडहर की अवस्था में थीं। मालूम पड़ा मकान मालिक की मृत्यु के बाद परिवारों में मिल्कियत को लेकर झगड़ा हो गया था। कोर्ट के आदेश पर तीनों मंजिलें सील कर दी गई थीं। जब बिल्डिंग का मालिक जीवित था तभी उसने सारी दुकानें बेच दी थीं। जहाँ पर मेरे पिताजी का दवाखाना था वहाँ पर अब एक ज्वेलरी का शोरूम था। दादा चाहते थे कि मैं भी उनकी तरह एक चिकित्सक बनूं। दादा या मम्मी के पास हमारे भविष्य के लिए कोई खास योजना नहीं थी, इसीलिए दोनों भाइयों पर किसी कसम का दबाव भी नहीं था। बस वे चाहते थे कि हम खूब पढ़ लिख लें, अपनी मर्ज़ी का काम भी कर लें। पाठशाला का चयन उन्होंने किया था। कॉलेजों का चयन हम दोनों भाइयों का अपना था। मुझे इंडियन मेडिसिन प्रैक्टिस का लाइसेंस मिलने के बाद भी मैंने वो काम नहीं चुना। दादा ने इस पर कभी भी नाराज़गी जाहिर नहीं की थी। छः साल की उम्र में मुझे अपने पिताजी की क्लिनिक में बैठ आने जाने वालों को देखने और सुनने में बड़ा मज़ा आता था। घर के पास ही कुछ ही मिनटों की पैदल दूरी पर स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी थी। रोज़ मैं उधर जाता था। बाल कथाओं की पत्रिकाएँ व किताबें पढ़ता था। गया था वहाँ खिलौनों से खेलने, लेकिन कहानियाँ और उपन्यासों की किताबें पढ़ने का चस्का लग गया था। दवाखाने से सटी हुई बिल्डिंग में एक प्रमुख उर्दू न्यूज़ एजेंसी का दफ्तर था। उसी न्यूज़ एजेंसी में काम करने वाले पत्रकार लगभग हर रोज़ दवाखाने आते थे। न्यूज़ सर्विस के दफ्तर में आने वालों के बैठने की व्यवस्था सीमित थी, इसलिए दवाखाना एक तरह से उनके लिए वेटिंग रूम बन गया था। कई बार मैंने पत्रकारों को आने वाले लोगों का इंटरव्यू लेते देखा था। आने वालों में ट्रेड यूनियन लीडर, शायर, म्युनिसिपल काउंसलर, प्रोफेसर, समाजसेवी और अलग अलग पार्टियों के नेता भी होते थे। यहीं पर मजलिस के सालार सलाहुद्दीन ओवैसी जब वे म्युनिसिपल काउंसलर थे, देखा था।
जो भी आगंतुक आता था, दादा उन्हें चाय पिलाते थे और जब पत्रकार अकेले में होते थे तो दादा उनके लिए पास की ही दुकान से पूड़ी भाजी मंगाया करते थे। ऐसा कोई हफ्ता खाली नहीं जाता था जिसमें उर्दू अखबारों में दादा का नाम नहीं आता था। वे सिंधी डिस्प्लेस्ड पर्सन्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट थे। इंडियन मेडिसिन एसोसिएशन के भी पदाधिकारी थे। खुद भी मुंबई में स्थित नेशनल सिंधी डेली के लिए खबरें भेजते थे। दक्षिण भारत में वे एक नामचीन सिंधी लीडर माने जाते थे। हर महीने में कोई ना कोई पब्लिक फंक्शन का आयोजन करते थे, जिसमें कोई ना कोई मंत्री मुख्य अतिथि होता था। उन्हें कैलीग्राफी का काफ़ी शौक़ था। सिंधी भाषा में घरेलू इलाज नामक क्वार्टरली पत्रिका छपवाया करते थे। साथ ही साथ एक तिब्बी मासिक पत्रिका उर्दू में भी छपवाया करते थे। इसी काम के लिए हर महीने में एक हफ्ते के लिए दवा खाने में एक एडिटर व दो कतीब आ जाते थे। दोनों पत्रिका छत्ता बाजार की एक लिटहो प्रिंटिंग प्रेस में छपा करती थी। रेलवे ट्रैक्स से लगी हुई कई सुनसान जगहों पर, दीवारों और बड़े बड़े पत्थरों पर दवा खाने का इश्तेहार गेरुआ रंग से पुतवाया गया था। पते के अलावा सिर्फ लिखा होता था, ताकत की दवाओं का शहंशाह या फिर नामर्द लोगों का शर्तिया इलाज। सालाना नुमाइश में भी पाँच साल तक हर साल अपनी बनाई हुई ताकत की दवा की पब्लिसिटी व बिक्री के लिए स्टॉल लगाते थे। 1960 तक उन्होंने अपना नाम ताकत की दवाओं के शहंशाह के साथ जोड़े रखा। अब समझ में आता है ये उनका ब्रांडिंग करने का तरीका था। जब भी कोई सेंट्रल मिनिस्टर हैदराबाद आता था तो उनसे मिलकर वे सिंधियों के कस्टोडियन प्रॉपर्टी और रोजगार के मसलों पर मेमोरेंडम देते थे। उर्दू अखबार उनके फ़ोटो तथा समाचार नियमित रूप से छापा करते थे। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने उन्हें वीआईपी की लिस्ट में रखा हुआ था। हर साल उन्हें इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिकन डे सेलिब्रेशन के लिए इनविटेशन कार्ड आता था। अपने साथ हम दोनों भाइयों को भी ले जाया करते थे। 1956 में आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था। हैदराबादी शहर इसकी राजधानी बना। मुझे याद है उन्नीस सौ बासठ में भी अपने साथ हम दोनों भाइयों को मुख्यमंत्री नीलम संजीव रेड्डी के खाने की दावत पर ले गए थे। जब मैं किशोरावस्था में था, मुझे अपने साथ आयुर्वेदिक व यूनानी मेडिकल कॉन्फ्रेंस में भी ले जाया करते थे। इंडियन मेडिसिन बोर्ड से आरएमपी सर्टिफिकेट्स लेने के लिए उन्होंने मुझे आयुर्वेदिक नाइट स्कूल में भी भेजा था। जब मैंने कॉलेज में पढ़ना चालू किया तो मुझे लगने लगा था कि शोहरत हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं थी। वैसे भी मशहूर होना कोई ज़रूरी है क्या? बस मैं उनकी तरह से एक एनर्जेटिक व्यक्ति बनना चाहता था।
बाल साहित्य पढ़ते पढ़ते मुझे सेकेंडरी स्कूल के दौरान ही कहानियाँ लिखने का शौक़ हो गया था। कॉलेज पहुँचते पहुँचते कृष्णचंद्र, मंटो, राकेश मोहन, वैद्य गुरुदत्त और रूसी कहानीकार चेखव की कहानियों से मैं प्रभावित हो गया था। जितने भी लेख मैंने कॉलेज की पत्रिकाओं के लिए लिखे, वो कृष्णचंद्र की शैली से ही इंस्पायर्ड थे। कृष्णचंद्र जी एक ऐसे लेखक थे जो सौ शब्दों को भी एक ही वाक्य में पिरो लेते थे। Inter college youth festival competitions में मेरी लिखी कहानी और कविता को पुरस्कृत किया गया था। लेकिन कुछ समय बाद ही मुझे लगने लगा था कि कहानियाँ लिखने के लिए मेरे पास कोई खास अनुभव या कल्पना करने का कैनवास नहीं था। अट्ठारह वर्ष की उम्र तक उसी चाल में रहा। सारे कमरे एक लंबे से कॉरिडोर से जुड़े हुए थे। एक तरह से वो एक खुली दुनिया थी। कमरों में झांकने की ज़रूरत नहीं थी। दो दस बाय दस फुट वाले कमरों में माता पिता व दोनों भाई रहते थे। दादा और मम्मी चाहते थे कि हम दोनों भाई काफ़ी पढ़ें। चौल में रहने की वजह से लोअर मिडिल क्लास लोगों की तरह ज़रूरतें और खर्चे भी सीमित थे। दादा की कमाई ठीक ठाक थी। मेरा जहन हमेशा खाली रहता था, जब तक कि मैं कोई उपन्यास नहीं लेता था। लगभग साढ़े तीन हज़ार किताबें बीस वर्ष की उम्र होते होते पढ़ चुका था। एक एम आई जी कॉलोनी में हाउसिंग बोर्ड द्वारा मकान अलॉट किया गया था। वो स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी से काफ़ी दूर था। अब लाइब्रेरी जाना लगभग बंद हो गया था। कॉलेज के पहले वर्ष में मैंने सेल्फ ट्विटर की मदद से सिंधी व उर्दू पढ़ना सीख लिया था। हिंदी के लिए फ्रीलांस ट्रांसलेटर बनकर कुछ जेब खर्च के लिए कमा लेता था। कॉलेज के दूसरे वर्ष में मैंने पेन फ्रेंडशिप पर एक क्वार्टरली पत्रिका निकालना चालू किया था। कुछ छुटपुट हिंदी कहानियाँ भी लिखी, लेकिन ज़्यादातर सिंधी कहानियों का ही तर्जुमा किया। सरकारी पत्रिकाएँ इन कहानियों को छापने के लिए एक अच्छा सा पारिश्रमिक देती थीं। वो जेब खर्च के लिए काम आता था। कॉलेज के तीसरे वर्ष में स्टूडेंट यूनियन में चुनाव लड़कर वाइस प्रेसिडेंट बना था। कॉलेज के दूसरे वर्ष में ज्वाइंट सेक्रेटरी के पोस्ट के लिए भी चुनाव लड़ा और हार गया था। स्कूल की नवीं कक्षा में भी मैं स्टूडेंट यूनियन के लिए क्लास प्रतिनिधि चुना गया था। स्कूल में लगभग सभी सहपाठी मेरे से तीन या चार साल बड़े थे। कुछ एक दो साल से क्लास रिपीट कर रहे थे। सभी दबंग किस्म के थे। पता नहीं क्यों वे मुझे पसंद करते थे। मैं भी टफ़ीज़ के साथ अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करता था। बी कॉम डिग्री कोर्स पास करने के बाद बिना कुछ ज़्यादा सोचे समझे उस्मानिया यूनिवर्सिटी में मैंने एक साल का पत्रकारिता का कोर्स कर लिया। बीजे डिग्री पास करने से पहले एक नए अंग्रेजी अखबार में नौकरी भी लग गई थी। बस यूं ही सब कुछ हो गया, बिना किसी गंतव्य या प्लान के।
एक तरह से मजबूरी ही नौकरी करने का कारण था। माताजी ने मेरी शादी 22 साल की उम्र में करवा दी थी। शायद वो चाहती थी कि मैं धन कमाने की तरफ ध्यान दूँ और अपना परिवार बनाऊँ। उस वक्त यही लगा था कि जैसे मुझे उन्होंने बेड़ियाँ पहना दी हों। न जाने उन्होंने ताड़ लिया था कि मैं जीवन यापन के प्रति संजीदा नहीं था। मेरे भाई के प्रति वो निश्चिंत थी। भाई के पास कामना थी, लक्ष्य था बिजनेसमैन बनने का। नौकरी मिलने के बाद भी मेरा ज़िंदगी के प्रति देखने का नज़रिया वैसा ही रहा जैसा मेरा पिताजी का था। मैं वही करता था जिसमें मुझे मज़ा आता था। फ़र्क इतना था कि प्रसिद्धि पाने का मुझे कोई शौक़ नहीं था, ना ही कोई बड़ा पैसा कमाने का इरादा भी। कभी चित्रकार बनना चाहता था, बाद में कहानी व उपन्यास लेखक, कभी फिल्म डायरेक्टर भी बनना चाहा था। राजनीति ने भी आकर्षित किया। कोई तीन साल युवा राजनीति में बिताने के पश्चात मुझे समझ आ गई कि वहाँ मेरे लिए कुछ नहीं था। तेलुगु लिखना, पढ़ना व बोलना जानते हुए भी तेलुगु नेटिव न होने की वजह से स्थानीय राजनीति में कोई जगह नहीं बन सकती थी। जो कुछ आदर्शवाद के बारे में सोच रखा था वो भी तब तक ख़त्म हो गया था। एक तरह से मैं प्रैक्टिकल आदमी बन गया था। राजनीति में रहते हुए दरबारी बनने के बहुत गुर सीख गया था। उन्हीं ट्रिक्स को युवा नेताओं में बांटता था। उन्हीं में से एक युवा महिला सिकंदराबाद से एमएलए बन गई थी। पता नहीं क्यों मुझे ये सब करने में बड़ा मज़ा आता था। अब तक मुझे लगा था कि मेरे लिए हिंदी कहानियाँ लिखने के लिए कोई खास कैनवास नहीं था, लेकिन ह्यूमन इंटरेस्ट फीचर स्टोरीज़ अपने अंग्रेजी अखबार के लिए लिखने में मज़ा आता था। मेरे लिए चौल वाली सीमित दुनिया बदल चुकी थी। राजनीति और अखबार की रिपोर्टिंग के अनुभव ने मेरी दुनिया विस्तृत कर दी थी। हिंदी में सिर्फ सच्ची घटनाओं पर आधारित कुछ अपराध कथाएँ लिखीं। मनोहर कहानियाँ व सत्य कथाएँ पत्रिकाओं में वे कहानियाँ छपी थीं। हिंदी में लिखना लगभग ही छूट गया था। भाई के पास व्यापारी बनने का इरादा था। मेरी शादी होने के तुरंत बाद वो हॉन्गकॉन्ग चला गया। पाँच साल काम कर उसने पैसा बचाया, काम भी सीखा और खुद का व्यापार भी चालू कर दिया। मुझे न्यूज़ रिपोर्टिंग के काम में मज़ा आता था, लेकिन तीन साल बाद जब मेरा ट्रांसफ़र एडिटिंग डेस्क पर हो गया तो कुछ दिनों के बाद वहाँ मेरा मन लगना बंद हो गया। सोचा क्यों ना विदेश जाकर कुछ नया प्रोफेशनल अनुभव ले लूँ। मैंने सिंगापुर, दुबई और हांगकांग के अंग्रेजी अखबारों में जॉब एप्लीकेशन भेज दी। चार सालों तक हर छः महीने नियमित रूप से उन्हें रिमाइंडर भेजता था। आखिरकार हांगकांग के एक अंग्रेजी दैनिक पत्र में कॉपी एडिटर का काम मिल गया था। तब तक मैं एक लड़की का पिता बन चुका था। एक खुशनुमा इत्तेफाक था कि मैं भी उसी शहर में आ गया जहाँ मेरा भाई सात साल पहले से रह रहा था। छोटा सा हमारा परिवार फिर से इकट्ठा हो गया था। जब तक वे जीवित रहे माता और पिता हांगकांग आ जाया करते थे।
दादा की मृत्यु के बाद हैदराबाद में मुझे तीस से बढ़कर नोटबुक्स मिले, जिनमें अखबारों की कटिंग्स चिपकाई गई थीं। उन सभी में उनका नाम या जिक्र होता था। सोचा कि उन्हें अपनी पुत्री को पढ़ने दूंगा, जिससे उसको पता चले उसके दादा कितने मशहूर आदमी थे। एक बैग में उन्हें समेट कर मुंबई वाले घर में ले गया। चौदह साल तक ऐसे ही वो बैग वहाँ बंद पड़ी रही। मुंबई में घर बदलने के समय उस बैग सहित कुछ घरेलू सामान एक गोडाउन में जमा करा दिया गया था। एक महीने बाद जुलाई 26, 2005 के दिन मुंबई में भयंकर वर्षा हुई और गोडाउन में पड़ा सारा सामान बह गया था। मेरी पुत्री को मैं उन सभी अखबारों की कटिंग्स कभी नहीं दिखला पाया, लेकिन लगता है कि मेरे दादा ने उसे अपने बारे में काफ़ी कुछ बतला दिया था। आजकल वो सोशल मीडिया पर प्रसिद्ध होना चाहती है। क्या वो जानती है प्रसिद्धि पाने के लिए कर्मशील होना पड़ता है, दादा की तरह? अभी आप सुन रहे थे पीजे लाल जी द्वारा लिखित आत्मकथात्मक शैली में लिखी हुई कहानी कर्मशील। आशा है आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, सुंदर हो, आनंदमय हो।